तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि NCD जब रिडीम होती है तब कैसे वो NCD रिडीम होती है, और जब ये रिडेम्पशन होता है तो उस समय हमें कितना रुपए का investment रिटर्न हमें मिलता है एक तरीके से। और यहाँ पर जब हमारा रिडेम्पशन होता है तब वहाँ पर हमें इंटरेस्ट मिलता है कि नहीं मिलता है, वो भी हम इस वीडियो में जान जाएंगे। यहाँ पर मैं NCD की बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरा जहाँ तक मानना है इसी तरीके से जो पब्लिक सेक्टर के NCDs हैं जैसे कि टैक्स फ्री Bonds, और जो गवर्नमेंट सेक्टर्स के Bonds हैं जैसे कि सोवेरियन गोल्ड बॉन्ड, वो भी इसी तरीके से ही रिडीम होगी। सो यहाँ पर जैसे हम देख पा रहे हैं कि मेरे पास एक NCD था ECFL का, यहाँ पर ये redemption date है 26/4/2020 का, इसका इंटरेस्ट रेट था 12% का। जैसे कि तीन क्वांटिटी थी यहाँ पर मेरे पास। यहाँ पर मैं आपको NCD की डिटेल दिखा देता हूँ। जैसे कि ये NCD अभी रिडीम हो चुकी है। इस NCD का सीरीज का नाम था NSE पर ECL Finance N5। यहाँ पर जैसे हम देख पा रहे हैं इसका अलॉटमेंट डेट था 26 जून 2014 का और redemption date था इसी साल में 26 अप्रैल 2020 का। अब यहाँ पर जैसे हम इसका फेस वैल्यू देखें तो वो एक हज़ार रुपये का, और यहाँ पर जो टेनर था वो 70 मंथ का था, और कूपन रेट जैसे कि 12%, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन ऐसा कुछ भी नहीं था। ये NCD जैसे हम देख पा रहे हैं ये अनसिक्योर्ड रिडीमेबल टैक्सेबल NCD था 12% का। और यहाँ पर जनरली जहाँ तक मेरे को याद आ रहा है यहाँ पर इंटरेस्ट पेमेंट मंथली होता था। यहाँ पर जैसे देख पा रहे हैं इसका इंटरेस्ट रिकॉर्ड डेट और इंटरेस्ट ड्यू डेट भी लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पर इंटरेस्ट रिकॉर्ड डेट आपको पता ही होगा कि उस डेट पे हमारे पास NCD होना चाहिए हमारे डीमेट अकाउंट में, तभी हमें इंटरेस्ट मिलता है। यहाँ पर जैसे हम देख पा रहे हैं यहाँ पर इंटरेस्ट ड्यू डेट है 2 जुलाई का और इंटरेस्ट रिकॉर्ड डेट है 15 जून का। तो ज-, 2 जुलाई से पहले के एक साल के पीरियड में यानी कि 365 दिन का इंटरेस्ट, या फिर मंथली अगर होगा तो मंथली इंटरेस्ट एक महीने का, वो 2 जुलाई तक के डेट में हमारे बैंक अकाउंट में रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसे इसका redemption date था 26 अप्रैल 2020 का और इसका इंटरेस्ट ड्यू डेट होता है नॉर्मली 2 तारीख को हर महीने या फिर हर साल। यहाँ पर जैसे आप देख पाते हैं हम, ये जो मेरे बैंक अकाउंट में इसका जो रिडेम्पशन था वो 24 अप्रैल 2020 में आ गया था। यहाँ पर जैसे हम देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन हज़ार पच्चीस रुपये मिले थे मेरे को। यहाँ पर जैसे कि इसका फेस वैल्यू एक हज़ार रुपये है और मेरे डीमेट अकाउंट में 3 क्वांटिटी थी, तो उस हिसाब से मेरे को 3000 यहाँ पर मिलना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर मेरे को मिल रहा है तीन हज़ार पच्चीस रुपये का रिडम्पशन अमाउंट। तो यहाँ पर जो अपना फेस वैल्यू वो, वो तीन हज़ार रुपये का, प्लस यहाँ पर जो पच्चीस रुपये है वो इंटरेस्ट का अमाउंट है। यहाँ पर मैं आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके यहाँ पर इंटरेस्ट अमाउंट कैसे आया।
यहाँ पर जैसे इसका रिडम्पशन डेट था 26 अप्रैल को और इंटरेस्ट ड्यू डेट था दो तारीख को, तो यहाँ पर जो ये डिफरेंस हो गया दो तारीख से 26 तारीख का, उस पीरियड में जो इंटरेस्ट एक्रूड हुआ वो इंटरेस्ट redemption date में फेस वैल्यू के साथ ऐड करके वो अमाउंट रिडीम कर दिया गया और कंपनी के द्वारा मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया। जैसे कि यहाँ पर फेस वैल्यू तीन हज़ार रुपये है और इस पर इंटरेस्ट है बारह परसेंट का, तो यहाँ पर जो ईयरली इंटरेस्ट है तीन सौ साठ रुपये का, यहाँ मंथली इंटरेस्ट हो जाता है तीस रुपये का। और जैसे कि यहाँ पर एवरेज में हम समझ लेते हैं कि पच्चीस दिन का यहाँ पर इंटरेस्ट एक्रूड हुआ, तो इसे हम तीस रुपये को तीस दिन से डिवाइड करते हैं इंटू पच्चीस करते हैं, तो हमारा जो इंटरेस्ट एक्रूड आ रहा है वो पच्चीस रुपये का आ रहा है, जो कि कंपनी के द्वारा एक तारीख से लेकर चौबीस तारीख के बीच में कैलकुलेट किया गया, इंक्लूडिंग एक तारीख और चौबीस तारीख को। तो इस तरीके से इनका जो इंटरेस्ट एक्रूड हुआ वो पच्चीस दिन का हुआ, तो उस पच्चीस दिन के लिए यहाँ पर इंटरेस्ट अमाउंट पे किया गया है, इसलिए हमारा जो रिडेम्पशन अमाउंट है वो तीन हज़ार पच्चीस का है। जैसे कि फेस वैल्यू तीन हज़ार रुपये और पच्चीस रुपये जो है ये वो इंटरेस्ट अमाउंट है। तो इस तरीके से जब कोई NCD रिडीम होती है वो भी ऐसे ही रिडीम होती है। मान लेते हैं किसी NCD का इंटरेस्ट ड्यू डेट जिस दिन पड़ रहा उसी दिन वहाँ पर maturity date भी है, तो उस समय हमारा जो NCD रिडीम होगा वो NCD भी उस पीरियड का, जिस पीरियड के लिए इंटरेस्ट ड्यू है वो पीरियड का इंटरेस्ट प्लस हमारा जो फेस वैल्यू रहेगा हज़ार रुपये, वो हमें बैंक में रिफंड होगा एक तरीके से। तो इसी तरीके से अदर NCDs भी वर्क करती है और वो इसी तरीके से मैच्योर्ड होती है और रिडीम होती है। अब मान लेते हैं यहाँ पर आप जीरो कूपन बॉन्ड में बाई करते हो तो उस समय पूरे पीरियड का from the starting of investment to the end of the investment जितना पीरियड आ रहा है उस investment पीरियड का जो इंटरेस्ट एक्रूड हो रहा है वो इंटरेस्ट प्लस हमारा जो इनिशियल investment था फेस वैल्यू के हिसाब से वो investment अमाउंट हमें रिटर्न होगा अपने बैंक अकाउंट में। तो आशा करता हूँ मैंने आपका डाउट क्लियर कर दिया होगा NCD रिडेम्पशन से रिलेटेड। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपके डाउट को क्लियर कर सकूँ। सो अभी के वीडियो में बस इतना ही। सो अभी के लिए bye bye, thank you for watching.